और चलिए बात कर लेते हैं अब जमशेदपुर की। जमशेदपुर में टीकाकरण अभियान को बढ़ावा देने के लिए आज से किनन स्टेडियम में मेगा कैंप की शुरुआत होगी। दोपहर तीन बजे से रात दस बजे तक लोग टीका ले सकेंगे। यहाँ महिलाओं, बुजुर्गों और निःशक्त जनों के लिए अलग कतार की व्यवस्था होगी ताकि उन्हें टीकाकरण के लिए ज्यादा देर तक इंतजार न करना पड़े। एक दिन में पांच हजार लोगों को टीका देने का लक्ष्य रखा गया है। किनन स्टेडियम टीका केंद्र का जायजा लिया है सहयोगी प्रभात कुमार ने।
किनन स्टेडियम देख रहे हैं, एक समय था कि यहाँ लोग अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच देखने आते थे, लेकिन जिला प्रशासन के द्वारा कोरोना को हराने को लेकर एक बड़ा से वैक्सीनेशन सेंटर बनाया गया है। आप ये किनन स्टेडियम दिखा रहे हैं मेरे सहयोगी अनवर आपको, किनन स्टेडियम जहां क्रिकेट का इंटरनेशनल मैच हुआ करता था, लेकिन जिला प्रशासन ने हर एक व्यक्ति को कोविड का जो टीका है उसे देने का जो संकल्प लिया है, उसी के तहत आज ये बड़े पैमाने पे आप देख सकते हैं कि एक बड़ा से पंडाल लगाया गया है। अगर पानी आता है तो पानी से भी सुरक्षित रहेगा और बैठने के लिए व्यवस्था की गई है। आप देख सकते हैं कि चेयर भी लगाई गई है और एक लक्ष्य रखा गया है जिला प्रशासन के द्वारा एक दिन में पाँच हजार लोगों को कम से कम वैक्सीन दिया जाए। और देखिए अलग-अलग कटआउट्स भी लगाया है, मास्क नहीं पहनने के हजारों बहाने हैं, किंतु पहनने के एक ही कारण है जिम्मेवारी। तो ये सारी कटआउट लगाए हैं लोगों को कहीं ना कहीं जागरूक करने के लिए कि आज के समय में जो स्लोगन दिया गया है कोरोना को हराना है तो वैक्सीन लगाना जरूरी है, टीका लगाना जरूरी है। तो इसी के तहत जिला प्रशासन के द्वारा ये बृहद पैमाने पर शुरू किया जा रहा है और 18 प्लस के ऊपर कोई भी लोग है वो वैक्सीन सेंटर में आए और वैक्सीन लेके जा सकते हैं। कि ये किस तरीके का व्यवस्था किया गया और एक दिन में क्या लक्ष्य रखा गया है,
ये देखिए कि आ, हम लोगों के द्वारा वैक्सीन नया सेंटर बनाया गया किनन स्टेडियम में और यहाँ पे हम लोग एक दिन में पाँच हज़ार का लक्ष्य रखा गया है और आज हम लोग तीन हज़ार से इसको स्टार्ट कर रहे हैं और ये वाकिन हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। चूँकि वैक्सीन हम लोग को अब अधिक मात्रा में सरकार से मिल रही है और उस वैक्सीन को जितना जल्दी हम लोग लगा दें प्लान बना करके तो लोगों के लिए ज़्यादा फ़ायदा होगा और हम लोग थर्ड वेव को रोक सकेंगे। तो इसी उद्देश्य से आप देखेंगे कि आज किनन स्टेडियम में जिला प्रशासन के द्वारा आप देखेंगे कि टाटा के सहयोग से यहाँ पे दस वैक्सीन सेंटर बनाया गया है और केंद्र बनाया गया जहाँ पे लोग आएंगे और वैक्सीन लगाएंगे। इसके लिए अलग-अलग जगह पे लोग डॉक्टर्स एंड नर्सेस रहेगी जो वैक्सीन लगाने का काम करेंगे। इसके अलावा आप देखेंगे सारा टेबल लगा हुआ है जहाँ पे उन लोगों का इनरोल्ड होगा, जो ऑनलाइन व्यवस्था है वो होगी, उसका एंट्री होगी। ये नहीं है कि कोई लोग को वेट करना पड़ रहा है, जैसे जैसे लोग आएंगे फटाफट यहाँ पे क्या है टीका लगना चालू हो जाएगा, तो लोगों को वेट करने की जरूरत नहीं है, बल्कि जितना जल्दी वैक्सीन लगे लोग आएंगे वैक्सीन लेकर के चले जाएंगे।
इसके अलावा और बिल्कुल देखिए जिस तरीके से जो विशेष पदाधिकारी कृष्ण कुमार ने बताया कि सारी व्यवस्था है, News11 Bharat भी आपसे अपील करता है कि आपको केवल अपना आधार कार्ड और मोबाइल नंबर लेकर आना है और यहाँ पहुंचकर आपको अपना वैक्सीन ले और उसके बाद सुरक्षित घर जाए। सहयोगी अनवर के साथ प्रभात, News11 Bharat, जमशेदपुर।